हाँ जी, गुड इवनिंग। तो कुछ क्वेश्चंस है जिसमें आईसीएआई ने सॉल्यूशन चेंज कर दिया है। यस, एक फॉरेक्स का क्वेश्चन है, हालाँकि उसके स्टडी मैट में भी चेंज हुआ, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट सबसे इंपॉर्टेंट है पोर्टफोलियो का क्वेश्चन। याद रखना, दो एमटी आया है सीरीज टू, जिसमें दो क्वेश्चन डले। एक पोर्टफोलियो का इस टाइप का क्वेश्चन दिख रहा होगा आपको, मैंने कहा था इस क्वेश्चन को रटना पड़ेगा। यस सर। और एक म्यूचुअल फंड का क्वेश्चन है, इफेक्टिव यील्ड कॉन्सेप्चुअल ठीक कर लिया है आईसीएआई ने। तो वन बाई वन में करवाऊँगा। टोटल मिलाकर कितने क्वेश्चंस में चेंज हुआ है, टोटल मिलाकर देखा जाए, एमटीपी की बात नहीं कर रहा हूँ, एमटीपी के हिसाब से दो क्वेश्चन में चेंज हुआ है। बच्चे बहुत परेशान है कि सर हमें एग्जाम में कैसे करना, तो मैं डिस्कस कर रहा हूँ हमने क्या किया था, पहले ये सुनना पड़ेगा, उसी के बाद समझेंगे कि क्या गलतियाँ थी और आगे हमको कैसे करना है। एक पोर्टफोलियो का क्वेश्चन है, एक म्यूचुअल फंड का क्वेश्चन है, एक फॉरेक्स का क्वेश्चन है। फॉरेक्स का क्वेश्चन कहाँ चेंज हुआ वो मैं अलग से बता दूँगा। और एक क्वेश्चन है ईवा का। चार क्वेश्चन टोटल है। तो अभी मैं इसमें पोर्टफोलियो का वन बाई वन करते हैं ना यार, है ना। पोर्टफोलियो के क्वेश्चन में क्या दिया है, एमटीपी सीरीज टू। और सर क्वेश्चन कौन सा आया है, क्वेश्चन मैं आपको दिखा देता हूँ, ये दिख रहा होगा। एमटीपी देखोगे नया वाला अभी जो आया है उसमें क्वेश्चन नंबर फोर ए आया है। आ, ये क्वेश्चन देखा हुआ लग रहा है, पर आईसीएआई ने इसका सॉल्यूशन पहले जो सॉल्व किया था उससे कॉन्सेप्चुअल ज़्यादा अच्छा किया, लेकिन इसमें भी गलतियाँ हैं, पर करना कैसे वो बात करेंगे। बट सर पहले वो तो पता कर ले कि गलतियाँ क्या थी, एक बार मैं डिस्कस करूँ, टाइम लगेगा, पर क्योंकि क्वेश्चन में चेंज है इसलिए थोड़ा सा अच्छे से समझ लेते हैं। एक क्वेश्चन है, आपको पता ही है, इसमें कॉस्ट दिया है, डिविडेंड दिया, मार्केट प्राइस दिया, बीटा दिया हुआ है, ठीक है। और सर पीएसयू बॉन्ड है तो कोई समस्या नहीं है। Sir public sector unit bond, PSU bond मतलब गवर्नमेंट बॉन्ड होता है कि नहीं, ठीक है, फिर कोई दिक्कत नहीं। रिस्क फ्री रेट दिया हुआ है फिफ्टीन परसेंट जो कि चाहिए था। मांग क्या रहा, सीएपीएम के हिसाब से हमें काम करना है और सीएपीएम के हिसाब से हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है एक्सपेक्टेड रिटर्न। और सीधी सी बात है, क्लाइंट ने इन चार जगह पैसा लगाया है, क्लाइंट ने इन चार जगह पैसा लगाया, ठीक है सर। अब एक्सपेक्टेड रिटर्न निकाले तो कैसे निकाले, सीएपीएम के हिसाब से। तो हमने सीएपीएम का इक्वेशन लिख दिया था, मैं याद दिला रहा हूं हमने क्या किया था, टाइम नहीं है, थोड़ा जल्दी चलूं सर, ठीक है। इसमें हमें एक्स लिमिटेड का निकालना, तो क्या एक्स लिमिटेड का बीटा हमको पता है, यस सर। और सर हमें आरएफ दिया हुआ है, तो सर आरएफ आरएफ भी लिख दिया और बीटा भी लिख दिया। समस्या हो रही थी आरएम कैसे निकालेंगे।
और मैंने कहा भाई यहाँ आपको रटना पड़ेगा। और मैंने कैसे रटवाया था, मैंने कहा कि मान लो ये सब की सब मार्केट है बेटे, आप ध्यान से समझना। मैंने कहा था कि मान लो ये पूरा की पूरा मार्केट है, मार्केट में बस इतना ही है, X Y Z P S U bond. और आपने बोला था सर आप कुछ भी बोलोगे और हम मान लेंगे, और मैंने कहा था मानना पड़ेगा, मेरा दिल नहीं बोलता पर मानना पड़ेगा, ठीक। और मैंने कहा ये पूरा मार्केट है तो बोलो आज कितना पैसा लगाया है टोटल मिलाकर, एक्स में, वाई में, जेड में, पी एस, यही पूरा मिलाकर मार्केट है। तो मैंने 68,000 ले लिया था और इसको 5800 ले लिया था, और एक साल बाद का मार्केट प्राइस ये हो जाएगा, और उसके हिसाब से फिर हमने रिटर्न निकाल लिया था और इसको हमने मार्केट का रिटर्न माना था। याद है? ओके, याद आया सर, ऐसा कुछ। और मैंने कहा ये आरएम मिल गया ना, तो चलो अब एक काम करते हैं और हम इसके हिसाब से फिर सीएपीएम के हिसाब से हम एवरेज रिटर्न निकाल लेते हैं, सॉरी एक्सपेक्टेड रिटर्न निकाल लेते हैं। हमें किसका निकालना था, ईच सिक्योरिटी का, तो हमने वो निकाल लिया था। ठीक है सर, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं, बस एक प्रॉब्लम थी और उससे आप भी सहमत नहीं थे, मैं भी सहमत नहीं था। और प्रॉब्लम बस इतनी थी कि सर आप इसको मार्केट कैसे मान रहे हो, क्योंकि ये पोर्टफोलियो है तो इसको आपको पोर्टफोलियो मानना चाहिए। ये जो रिटर्न निकल रहा है 15.88, ये पोर्टफोलियो का रिटर्न निकल रहा है। बोलो हाँ हाँ, हम यही कर रहे थे, पर मैंने कहा भाई मैं कुछ नहीं कर सकता, आपको याद करना पड़ेगा। ठीक है सर, हमने मान लिया था। अभी क्या करना है, अभी क्या चेंज हुआ है वो अभी मैं समझा रहा हूँ। अभी क्या चल रहा है, अभी चल रहा, हमने क्या किया था, ओके, फिर यहाँ लिखा था, ठीक है। फिर, फिर उसके बाद sir simple average return of portfolio, simple average return of portfolio, तो मैंने आपको बताया था कि यार एवरेज रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो फिर उन्होंने कैसे निकाला, इन सबको जोड़ दिया और डिवाइडेड बाय 4 कर दिया। हालांकि मैंने आपसे बोला भी था इसको वैसे तो वेटेड एवरेज होना चाहिए, ठीक। हाँ बोलो। हाँ सर, आपने समझाया था, रेगुलर क्लास हो चाहे मेरी एग्जाम ओरिएंटेड है, मैंने आपसे बताया भी था और आपको र-, बोला भी था, रटवाया भी था कि बेटे सर आप वो वीडियो एक बार चला दोगे क्या? हाँ एक मिनट में चला देता हूँ वो वीडियो, दो, दो सेकंड में, दो सेकंड देख लो हमने क्या बात किया था। अब और सुनो, अभी आगे कहानी और सुनो, सुनना पड़ेगा, आगे दिक्कत होगी। फिर शब्द लिखा रहता था एवरेज रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो। यहाँ चेंज हुआ ये क्वेश्चन, इंस्टीट्यूट ने कितनी एप्लीकेशन गई उसके बाद क्वेश्चन में चेंज किया उन्होंने। यहाँ पहले लिखा होता था एवरेज रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो।
और आईसीएआई का जो सॉल्यूशन होता था वो ऐसे ही होता था, एवरेज रिटर्न मतलब ऐसे। फिर लोगों ने ऑब्जेक्शन फिर उठाया गया, और क्यों उठाया गया? बोले यार पोर्टफोलियो का रिटर्न मांग रहे हो क्या? हाँ, और पोर्टफोलियो का रिटर्न कैसे निकलता है? पागल हो, पोर्टफोलियो का रिटर्न ऐसे निकलता है, वेटेड एवरेज निकलता है। आप कैसे बोल सकते हो कि एक्स में 8000 लगा है, वाई में 10000 लगा है, जेड में 16000 लगा है, बॉन्ड्स में 34000 लगा है। आप जो रिटर्न है उसका एवरेज कैसे मान सकते हो यार? एवरेज नहीं मान, एवरेज कैसे कर सकते हो? एवरेज का मतलब अगर सिर्फ एवरेज लिखा है तो वेटेड एवरेज ही होगा। और वेटेड एवरेज हम, हमको पता नहीं सर, हमको दो क्लास से यही बता रहे हैं कि एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो ऐसे निकलता है, वेट इनटू एक्सपेक्ट। सर पता है, समझ में आ गया हम क्या कहना चाहते हैं। तो इस पर भी ऑब्जेक्शन था कि आप कैसे कर सकते हो, एवरेज का मतलब वेटेड एवरेज होता है पोर्टफोलियो में। फिर आईसीएआई ने इसको चेंज नहीं किया भाई साहब, इसको चेंज करता ना सॉल्यूशन, बोले सॉल्यूशन तो चेंज नहीं करेंगे, चलो क्वेश्चन में हम सिंपल लगा देते हैं। फिर शब्द ऐड कर दिया गया simple average return of portfolio. ठीक, अब सिंपल आया तो ना आप कुछ बोल सकते हो ना मैं कुछ बोल सकता हूँ, उठाओ और सिंपल एवरेज कर देते हैं। ठीक है सर, बात समझ में आती है। मैं फिर से एक बात, आखिरी बात पूछ रहा हूँ, अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है और सिंपल शब्द नहीं लगा है, सिंपल शब्द नहीं लगा है तो सिंपल एवरेज करोगे कि वेटेड एवरेज करोगे? इस टाइप का क्वेश्चन आता है, सिंपल शब्द नहीं लिखा है तो सिंपल एवरेज करोगे या वेटेड एवरेज करोगे? बस आखिरी बात पूछ रहा हूं, क्लास ओवर करूंगा। इतना सब कुछ बताया, कहानी बताया, जितनी भी कहानी बताया उसके हिसाब से सिंपल एवरेज करना है कि वेटेड एवरेज करना है? अगर शब्द सिंपल नहीं लिखा है सिंपल एवरेज ही करना है, बस यही तो मैं कहना चाहता हूं, सिंपल एवरेज ही करना है एक क्वेश्चन के अलावा। ठीक है सर, चाहे शब्द लिखा हो चाहे शब्द ना लिखा हो। हालांकि इंस्टीट्यूट आजकल लिख देता है कि आप चाहो तो वेटेड एवरेज से भी काम कर सकते हो, लिख देता है, लेकिन करता वो सिंपल एवरेज से। तो भाई साहब बस इतनी सी बात है, एवरेज शब्द आया तो आपको सिंपल एवरेज से करना है। ठीक है, तो ये बात आपको समझ में आ गई होगी कि रेगुलर क्लास में मैंने आपसे क्या बोला था कि आपको सिंपल एवरेज ही लेना है, चाहे यहाँ कुछ भी क्यों ना। अब दिक्कत क्या आई समझने दिक्कत क्या आई अभी डिस्कस कर लूँ क्या? अभी इसके बाद और एक क्वेश्चन, फिर दिक्कत क्या आई और आगे क्या करना है, ये दोनों बातें हम डिस्कस करेंगे। ठीक है सर, हमने एक चीज़ रट लिया था, सुनना ध्यान से प्लीज़ प्लीज़, ये सुनना ज़रूरी है, आ गया ना तो खेल खत्म हो जाए। हमने एक चीज़ रट लिया और रटा ये था कि यार इन सब को क्या मान लिया जाए, मार्केट। तो मार्केट का रिटर्न ऐसे निकालना है, हमने ये याद कर लिया।
फिर हमने कहा कि यार अब मार्केट का रिटर्न मिल गया तो फिर सीएपीएम के हिसाब से हम ऐसे निकाल लेंगे इंडिविजुअल स्टॉक का, और फिर वो एवरेज बोले या सिंपल एवरेज बोले या कुछ भी बोले, हम लोग सिंपल एवरेज के तरीके से ये काम कर लेंगे, ऐसा मैंने रटवाया था। ओके डन, ठीक, आगे चलो। अच्छा, मैंने कहा था कि चाहो तो आप वेटेड एवरेज भी लगा सकते हो, ये इंपॉर्टेंट है। सर वेटेड एवरेज लगाना है तो वेटेड एवरेज मान लो सर ये निकल गया, ये निकल गया, ये एक्स लिमिट, बेटे यहाँ भी ध्यान से सुनना, अमेंडमेंट है। एक्स का निकलना मान लो सीएपीएम के हिसाब से 15.70%, वाई का निकला 15.62, जेड का इतना हो गया और पीएसयू बॉन्ड का इतना हो गया। और सर हमको मान लो हमको पोर्टफोलियो का रिटर्न निकालना है जो कि सिंपल एवरेज नहीं है, वो कैसे होना चाहिए, वेटेड एवरेज होना चाहिए। हालाँकि यहाँ सिंपल एवरेज शब्द लिखा है तो मैंने सिंपल एवरेज कर दिया, पर अगर वेटेड एवरेज करना होता तो कैसे करते? सवाल बस यह था कि वेट ये लेते कि ये लेते लेते, और मैंने आपको क्लास में समझाया हूं, अगर वेटेड एवरेज बोलता तो हम वेट ये वाला लेते, कॉस्ट लेते। अब बच्चों का ना यार बहुत प्रॉब्लम है आप लोगों के साथ, बच्चों के साथ प्रॉब्लम है सर, मार्केट वैल्यू लिया जाता है, बुक वैल्यू नहीं लिया जाता। भैया तो कहाँ बुक वैल्यू दिखाई दे रहा है आपको यहाँ? ये क्या है? क्या ये बुक वैल्यू है? ये भाई मार्केट प्राइस है आज का, और ये मार्केट प्राइस है एक साल बाद का। समझ में नहीं आता किसको कौन बोल रहा है बुक वैल्यू है ये। ये मार्केट प्राइस आज का, एक्स लिमिटेड का मार्केट प्राइस है, जितने में खरीदा मैंने वो आज का मार्केट प्राइस है, और ये एक साल बाद का। सवाल ये है वेट इसके हिसाब से लिए जाए कि इसके हिसाब से, और मैंने आपको क्या बताया इसके हिसाब से। सपोज यार मैं आपको थोड़ा सा कॉन्सेप्ट नहीं समझाना चाहता, यहाँ टाइम नहीं है, पर प्लीज समझ लो। मान लो यार सुनो, मैंने कहा कि मैंने ना ये स्टॉक ले रखा एक्स वाई जेड और ये जो भी हो पीएसयू बॉन्ड, कितना रुपए सर? सिक्सटी एट थाउजेंड रुपया लगाया आज, अड़सठ हजार रुपया। मेरा अनुमान है कि एक साल बाद ये डिविडेंड मिलेगा, और मैंने मेरा अनुमान है कि एक साल बाद ये मार्केट प्राइस हो जाएगा सेवेंटी थ्री थाउजेंड। बताइए मेरा एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो क्या आएगा? बिल्कुल सिंपल सी बात पूछ रहा हूँ, एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो क्या आएगा? ये एक साल बाद का मार्केट प्राइस है। तो सर दो तरीके हैं निकालने के। यस सर, एक साल बाद होगा seventy three thousand minus sixty eight thousand आज लगाया, प्लस पांच हजार आठ सौ डिवाइडेड बाय आज कितना लगाया है सर? आज लगाया sixty eight thousand. Generally generally conceptual बात कर रहा हूं सर, ऐसे निकलता है।
तो क्या तरीका है सर, हम इंडिविजुअल स्टॉक का एक्सपेक्टेड रिटर्न निकाल लेते हैं। वो कैसे निकालते हैं सर? आठ हज़ार दो सौ माइनस आठ हज़ार प्लस आठ सौ डिवाइडेड बाय आठ हज़ार, मतलब सर ऐसे ही निकालते हैं, पर हम टोटल का निकालते, इंडिविजुअल का निकालते। चलो मैंने निकाल लिया, मैं आपको कुछ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। Twelve point five, thirteen, forty, two point five और फाइव, ओके ऐसा। अब भाई पैसा आपने लगाया है ये, और ये है आपका रिटर्न, तो क्या वेटेड एवरेज रिटर्न निकल जाएगा? यस, इस, इस वेट से करोगे तभी वेटेड एवरेज निकलेगा। और सर वेटेड एवरेज कितना आएगा? वेटेड एवरेज उतना ही आएगा जितना इतना निकल रहा। बात बस मैं इतनी सी बात अब मैं यहाँ नहीं समझा सकता, टाइम भी नहीं आपके पास। अगर मुझे वेटेड एवरेज निकालना पड़ता तो हमेशा मैं इसका निकालता, इसका, ना कि एक साल बाद के मार्केट प्राइस का। टोटली गलत है। हाँ, एक साल बाद में खड़ा होता और उसके एक साल बाद का निकालना होता तो फिर ये वाला मार्केट, ऐसे एक क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन है। यार मैं आगे चल रहा हूँ, आगे चल रहा हूँ, मैं कॉन्सेप्ट पे नहीं जा रहा हूँ। ओके, तो फाइनल हुआ, और फाइनल क्या हुआ कि फाइनल ये हुआ सर कि हमें क्या-क्या करना वो मैंने आपको बता दिया। मार्केट आर एम हम ऐसे निकालेंगे और उसके बाद हम इस तरह से इंडिविजुअल स्टॉक का निकालेंगे और उसके बाद हम सिंपल एवरेज निकालेंगे। बात खत्म, समझ में आ गई? यस, ऐसे ही करवाया था क्वेश्चन नंबर 21। सर मुद्दे की बात आओ ना, मुद्दे की बात पे आ रहा हूँ, 2 मिनट और दे दो भाई। Question number 21, yes, question number 21 में क्या हुआ था? Question number 21 same question था, एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो दे दिया था, ठीक है, और एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो दे दिया और हमको बीटा पता है, और सर फिर हमने क्या किया था, और हमें रिस्क फ्री रेट निकालना था और हर एक स्टॉक का निकालना था। तो फिर हम लोगों ने क्या किया था, प्लीज क्या किया था ये सुनना जरूरी है। हमने कहा आर एम तो हमारे पास ब्रह्मास्त्र है आर एम निकालने का, इससे हमने आर एम निकाला और आर एम निकल गया sixteen point seven, sixteen point seven. और बीटा क्या निकाला, वेटेड एवरेज, और वेटेड एवरेज बीटा आ गया ये, ठीक है सर। वेटेड एवरेज नहीं, सिंपल एवरेज, सिंपल एवरेज ही चल रहा था, सिंपल एवरेज करके ये लिख दिया। और एक्सपेक्ट रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो मालूम है तो इसकी मदद से हमने आर एफ निकाल लिया, और फिर आर एफ अगर निकल गया तो फिर काम हो जाता। यहाँ तक ठीक है। तो जैसे तैसे बड़े मुश्किल से हमने रट्टा मारा था इन क्वेश्चंस को, लेकिन इंस्टीट्यूट ने एमटीपी सीरीज 2 में एक क्वेश्चन डालकर हमारे ने जितना भी रट्टा मारा था उसका खेल खत्म कर दिया।
और वो है क्वेश्चन नंबर फोर ए। ज़्यादा टाइम बर्बाद नहीं करूंगा, जल्दी जल्दी बात करते हैं। सर क्वेश्चन देखा देखा लग रहा है, बिल्कुल लगेगा। वही कॉस्ट है, वही डिविडेंड है, वही मार्केट प्राइस एक साल बाद का, वही बीटा है। रिस्क फ्री रेट निकालना है और expected return of each security निकालना, expect government of India bond using the capital asset model. ठीक है, पहली बात, अगर मैं इसका सॉल्यूशन ना देखूं और जितना मैंने रट्टा मारा उसके काम करूं तो सर आर एम तो निकल ही जाएगा। कैसे निकलेगा सर? वही हमारा ब्रह्मास्त्र आर एम निकालने का, this minus this plus this divided by total, तो आर एम निकल जाएगा। अगर मैं रट्टा, ओके सर आर एम तो निकल गए, ठीक है। आर एम के अलावा सर बीटा का भी काम हो सकता है, यस बीटा से भी काम हो सकता था। बीटा भी हम कौन सा ले लेते हैं सर? सिंपल एवरेज बीटा ले लेते हैं, सिंपल एवरेज ही लेना था। अब और इसके अलावा मुझे कुछ जुगाड़ दिख नहीं रहा था कि और कुछ निकलता है। आर एम निकल जाता, सिंपल एवरेज बीटा निकल जाता, तो सर रिस्क फ्री कैसे निकालते, ये एक दिक्कत आ रही थी इसको बनाते समय। अब आईसीएआई ने यहाँ खेल खेल लिया और देखो क्या खेल, प्लीज ध्यान से समझना क्या खेल। हालांकि यहाँ और भी लिखा है कि आप वेटेड एवरेज बीटा यूज करोगे, और हमारे हिसाब से वेटेड एवरेज ही होना चाहिए था। सिंपल एवरेज तो इसलिए कर रहे थे क्योंकि इंस्टीट्यूट कर रहा था तो हम भी कर रहे थे, तो वेटेड एवरेज बीटा ही यूज करेंगे आगे से, चाहे क्वेश्चन में लिखा हो चाहे नहीं लिखा हो। और कैलकुलेशन तीन डेसिमल तक। आईसीएआई ने यहाँ क्या खेल खेला है सुनो, उन्होंने कहा सर हम आरएफ ऐसे निकालेंगे। अब देखो आरएफ कैसे निकाला उन्होंने, बोले ये है sir government of India bonds, बहुत अच्छे। और बोले आपको अभी तक पता नहीं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बॉन्ड्स मतलब risk free, wow thank you. और बोले रिस्क फ्री है तो आप आर एफ आर एफ का ये क्या टाइम पास कर रहे हो, जबकि आपको पता है कि ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बॉन्ड्स है, तो ये टाइम पास वाला आर एफ क्यों निकाल रहे हो आप, जब हम बता रहे हैं कि गवर्नमेंट ऑफ, ये देखो ये आईसीएआई के हिसाब से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बॉन्ड्स है तो आर एफ तो बड़ी आसानी से निकल सकता है, बिल्कुल सही भाई। और उन्होंने आर एफ निकाल लिया, कैसे निकाला, seven one nine eight zero minus seventy two thousand plus five zero six zero divided by seventy two thousand. इस तरह से उन्होंने आर एफ निकाला और आर एफ कितना आ गया, आर एफ आ गया सेवन परसेंट। चलो ठीक है भाई, एक नई चीज हमको मिली, आर एफ कैसे निकाला, आर एफ मिल गया सेवन।
ठीक है, मान लिया आर एफ ऐसे निकला। तो अब, अब मुझे क्या लगा, मुझे ऐसा लगा जब आर एफ ऐसे निकला है तो सर आर एम हम वैसे निकाल लेते हैं ना, कैसे, इसको जोड़ लिया, इसको जोड़ लिया, इसको जोड़ लिया, this minus this plus this और डिवाइडेड बाय this करके हम आर, आर एम निकल जाएँगे, जैसा निकालते हैं वैसा निकाल लेंगे। भाई साहब, भाई साहब, भाई साहब, सर सर सर, उन्होंने चेंज ही कर दिया। बोले कौन बेवकूफ बोलता है कि आर एम है, किसने बताया आपको कि आर एम है? बोले आर एम कहाँ ऐसे निकाला जाता? ये बोले जब लिखा है कि क्लाइंट ने होल्ड किया है तो ये जो रिटर्न निकलेगा ये आर एम नहीं निकलेगा, ये तो पोर्टफोलियो का रिटर्न निकलेगा। हे भगवान, बोले ये जो निकलते हो ना आप देश ये सब जोड़ के, ये निकलेगा एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो। खेल खत्म हमारा, अब कुछ नहीं कर सकते। अब देखो उन्होंने क्या चाल चला, और इन्होंने वेटेड एवरेज बीटा का छोड़ो, इन्होंने वैसा करके एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो निकाला। किधर निकाला भाई, ये निकाला एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो, वही टोटल वोटल मार के 8.593%। बोले अब देखो आरएम कैसे निकाला। देखो आरएफ तो हमने निकाल ही लिया था जुगाड़ से, और एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो हमको मालूम है, तो और बीटा कौन सा लेना है, वेटेड एवरेज। यहाँ कहीं दिख रहा मुझको, ये एक लॉजिकल भी है यार, आप इसको आरएम कैसे समझ सकते हो, ये तो, अ, पोर्टफोलियो का रिटर्न निकलेगा। लेकिन भाई साहब बीटा जो लेना है वो वेटेड एवरेज लेना है। अब सवाल ये है, यहाँ मैं खुश नहीं हूँ, जब वेटेड एवरेज ले रहे हो तो वेट इस, इसको लिया जाए कि इसको लिया जाए, और मैंने कहा इसको कभी मत लेना, यही लिया जाएगा, कॉस्ट ही लिया जाएगा। एक साल बाद के मार्केट प्राइस का वेट कैसे ले सकते हो? इंस्टीट्यूट ने इस बार सिंपल एवरेज बीटा नहीं लिया, thank God, weighted average लिया, लेकिन वेट किस कौन सा वाला लिया, ये वाला। जस्टिफिकेशन नहीं चाहिए, कुछ बच्चों का कहना नहीं सर वही लेना चाहिए, तो भाई आप महान हो, ठीक है। उन्होंने वेट लेते समय एक साल बाद के मार्केट प्राइस का वेट लिया, इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता, अभी भी रट्टा मारना पड़ेगा, ठीक है सर। और इन्होंने वेटेड एवरेज बीटा लिया और वेटेड एवरेज बीटा यहां लिखा, तो आरएम निकल गया 11.376%। तो जितना हम कर रहे थे उन सबका खेल खत्म हो चुका। अब इसकी वजह से पिछले क्वेश्चंस पर क्या फर्क पड़ेगा, तो इस क्वेश्चंस में एक बात हमको समझ में आई, भगवान करे आरएफ दिया है तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं दिया है तो आरएफ हम निकालेंगे इस तरह, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बॉन्ड्स को यूज कर, ठीक है। एक बात तो समझ, दूसरी बात समझ में आई कि आरएम आप जैसा निकाल रहे थे वैसा नहीं निकलेगा, ये जो निकलेगा ये पोर्टफोलियो का रिटर्न निकलेगा। दिया होगा तो ठीक, पोर्टफोलियो फिर दिमाग नहीं चलाएंगे, पर नहीं दिया होगा तो हमें एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो ऐसे निकालना पड़ेगा। अब ये आरएम नहीं रहा और एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो इस इक्वेशन में पुट करोगे, वे-, अ, बीटा कौन सा लेना है, वेटेड एवरेज बीटा ही लेंगे आगे से, और कौन सा वाला वेट लेंगे हम, मार्केट प्राइस के हिसाब से वेट ले लेंगे। अभी, अभी तो कुछ नहीं कर सकता। और इसकी मदद से क्या निकलेगा, आरएफ निकलेगा। ओके, तो सर इसका इफेक्ट पिछले क्वेश्चंस पे क्या पड़ा, आओ चलो देखें। ओके, अब अगर इस क्वेश्चन, ये मुझसे मिटेगा नहीं, अ, वो मिट गया। अब इस क्वेश्चन पे क्या फर्क पड़ेगा, मैं सारे क्वेश्चंस पे इफेक्ट देखकर देखता हूँ। सर आरएफ दिया है, आरएफ यहाँ निकाल भी नहीं सकते क्योंकि ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बॉन्ड्स नहीं है, पीएसयू बॉन्ड्स है, कोई दिक्कत नहीं। आरएफ दिया है और सर अब ये जो रिटर्न निकलेगा, अब ये आरएम नहीं निकलेगा एज पर न्यू क्वेश्चन जो आईसीएआई दिया। अब जो निकलेगा वो निकलेगा expected return of portfolio. It means ये हो गया मेरा एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो 15.88। और बीटा कैसे निकालता मैं, वेटेड एवरेज बीटा निकाल लेता और वेट इसी का देता, ठीक है। मतलब अ, जो अभी का एमटीपी आया उसके हिसाब से इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन कैसे हो। तो सर आर, ये आरएम है क्या? नहीं है, आरएम नहीं है, ये एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो। और इसको मैं पुट करता यहाँ, मैं यहाँ लिखूं क्या? हाँ सर एक बार लिख लो ना, थोड़ा टाइम लगा लो, चल जाएगा। मैं जानता हूँ मैं स्लो पढ़ाता हूँ, पर ठीक है भैया, समझ में तो आए कि हम क्या पढ़ रहे हैं। तो सर आप लिखते 15.88 बिल्कुल, और सर आरएफ दिया है 15 बिल्कुल, और सर आरएम निकालते माइनस क्या करता 15, और बीटा कौन सा लेता, वेटेड एवरेज, और वेटेड एवरेज मतलब ये वाला बीटा वेटेड एवरेज यहाँ लिख देता, तो जो निकलता वो क्या निकल जाता, आरएम निकल जाता। और इस आरएम को मैं कहाँ पुट कर देता, यहाँ आरएम को पुट कर देता, और हर एक का मैं यहाँ एक्सपेक्टेड रिटर्न निकाल लेता एज पर सीएपीएम। और हाँ, क्योंकि यहाँ सिंपल लिखा है तो यहाँ मैं सिंपल ही करता, ठीक है। हे भगवान, सर मान लो आप जो बता रहे हैं इस क्वेश्चन में हमने वैसे किया और आईसीएआई ने काट दिया, तो मुझे ऐसा लग रहा है एमटीपी में जैसे सॉल्यूशन है वैसे करना चाहिए जो अभी लेटेस्ट है, मेरी, मेरी पर्सनल ओपिनियन। पर जिसको ऐसा लग रहा है कि सर रिस्क है, भाई आप ऐसे कर लेना जैसे मैंने करवाया हूँ। जिसको उसको, उसको किसी को ये भी लग रहा है कि नहीं सर ऐसे कर रहे हो और आईसीएआई ने कहा कि यार हमने लेटेस्ट के हिसाब से चेक किया है तो, तो भाई दोनों कर दो।
मेरे लिए बोलना आसान है पर मैं कुछ नहीं, मैं किसकी बात कर रहा हूँ, अभी का जो एमटीपी है उसके हिसाब से। सर उसके हिसाब से फिर इसका क्या सॉल्यूशन होता है इस क्वेश्चन का? अब इस क्वेश्चन में तो दिया है, क्या दिया है sir? Expected return of portfolio तो दे दिया। इसमें मैं आरएफ कैसे निकालता, आरएफ कैसे निकालता? आरएफ तो मैं ऐसे ही निकालता क्योंकि आरएफ बोला है। अब आरएफ निकालने का उन्होंने मुझे तरीका बता दिया, थर्टी फोर फाइव हंड्रेड, एक बार निकाल कर देखूं क्या? हाँ सर देखो, thirty four five hundred plus thirty six hundred minus thirty six thousand divided by thirty six thousand into five point eight three निकलता। तो सर आरएफ आपका कितना निकलता? Five point eight three. अभी जो आया है उसके हिसाब से, मतलब ये सारे क्वेश्चन गलत हो गए, मेरे ख्याल से गलत है। अब मैं इसको पुट करता तो fifteen point seven expected return of portfolio निकालने की कोशिश नहीं करता, मैं फिफ्टीन पॉइंट सेवन ले लेता। और आरएफ मुझको मालूम है five point eight three, R M में निकाल लेता माइनस फाइव पॉइंट एट थ्री, और बीटा कैसे लेता, वेटेड एवरेज बीटा ले लेता, तो आरएम निकलता और फिर आरएम को पुट करके हर एक का मैं निकाल लेता। आप समझ गए हो कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। आ, देखो मेरा पर्सनल ओपिनियन ये है कि जो एमटीपी अभी डला है उसके हिसाब से हमें क्वेश्चंस करने चाहिए, पर बहुत सारे बच्चे हैं जिनको अभी भी थोड़ा सा शक है, नहीं सर पहले वाला का पहले रहने दो, रहने दो, अभी का अभी करते, तो भाई आपको जैसे मेरा, मेरी ड्यूटी थी आपको सलाह दे देना कि यही है, क्या है एक्चुअल में, पिक्चर दिखा देना, अब आपकी मर्जी है। और सर आप होते तो क्या करते, मैं लेटेस्ट वाला करता, पर मुझे नहीं मालूम कि आईसीएआई क्या करेगा। अगर टाइम मिले तो दोनों करके आ जाना। Thank you so much, bye bye. अगला क्या करना, अगला मैं म्यूचुअल फंड का डालता हूँ। म्यूचुअल फंड में कौन से क्वेश्चन में क्या चेंज हुआ, हालांकि उसमें कोई चेंज नहीं, वो वैसे भी हम पहले से करते आ रहे थे, कोई दिक्कत नहीं।